हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? आई होप आप अच्छे से होंगे। मेरे बच्चे, as you know we are preparing for term two exam, chapter number 7 पे हम integrals, राइट। तो इसमें जो तीन मेजर हमारी टेक्निक्स हैं integration की, उनको हम कवर कर चुके हैं। लाइक फर्स्ट हमारे हो गया integration by substitution, ठीक है। सब्सटीट्यूशन बाई, इसमें आपको परफेक्ट बनना पड़ेगा, जो मर्जी कर लो, सब्सटीट्यूशन के बिना आपका काम नहीं बनेगा integration में। chapter 7 हो, चैप्टर 8 हो, चैप्टर 9 हो, ये तीनों में integration by substitution आपका पीछा नहीं छोड़ेगी। सो प्लीज़ यार, integration by substitution को एकदम परफेक्ट कर लो। उसके लिए मेरे लेक्चर्स देखो, एक्सरसाइज 7.2 वो कंप्लीट करो। उससे पहले मेरे दो लेक्चर्स हुए थे सब्सटीट्यूशन में, बेसिक चीज़ें मैंने बता रखी हैं, उन सबको अच्छे से समझो तो सब्सटीट्यूशन में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। Integration by substitution आपने एकदम परफेक्ट करना है। फिर उसके बाद हमारी जो नेक्स्ट टेक्निक थी बाय पार्शियल फ्रैक्शन, कि रैशनल फंक्शंस को हम कैसे छोटी-छोटी फ्रैक्शंस में ब्रेक करके इंटीग्रेट करते हैं, राइट। ये भी हमारा टॉपिक हो चुका है। Then integration by parts, जिसमें हमारी 7.6 आती है, लेटेस्ट हमने वो कंप्लीट कर दी, ठीक है। उसके बाद अभी जो हमारी नेक्स्ट एक्सरसाइज है दैट इज 7.7। इसको कंप्लीट करने के लिए आपको तीन फॉर्मूले सीखने पड़ते हैं, वो ऑलरेडी प्रीवियस लेक्चर में आपको मैं करवा चुका हूँ। तीन फॉर्मूले, उनका डेरिवेशन, उन पे एग्जाम्पल्स भी करवा चुका हूँ। 7.7 आप खुद से भी कर सकते हो, बट फिर भी मैं यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस आपको इसके करवाऊंगा जिसमें बच्चे थोड़ा सा सिली मिस्टेक कर देते हैं, वो वाले क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पे करवाने वाला हूँ। बट अगर आप थोड़ा सा एक्सपर्ट हैं कैलकुलेशन में, सिली मिस्टेक्स नहीं करते हैं, तो वह 7.7 खुद से ही आप निपटा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं इसमें, ठीक है। फिर भी मैं कुछ क्वेश्चंस यहाँ पे लेके आया हूँ। टॉपिक हमारा इसमें ये चल रहा है integrals of some more special type, जिसमें हमारा जो टाइप 1 चल रहा था स्क्वायर रूट ऑफ क्वाड्रेटिक, पिछला लेक्चर देख लेना यार, उसमें आराम से आपको समझ में आ जाएगा ये कैसे करना है। फिर दूसरी टाइप हमारी चल रही है linear square root of quadratic. ये दो टाइप के क्वेश्चन हमारे कवर हो रहे हैं 7.7 में, जिसमें आपको तीन फॉर्मूले सीखने पड़ते हैं, ठीक है। चलिए देखो एक्सरसाइज के क्वेश्चन हमारे। देखो क्वेश्चन नंबर 1, इसमें आप कभी भी कोई भी सिली मिस्टेक नहीं करेंगे। ये बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन है। आपने सिर्फ 4 को क्या लिख लेना है, 2 का स्क्वायर, एक्स पे स्क्वायर ऑलरेडी है, तो आपको इसको इस फॉर्मूला अप्लाई कर देना है। थर्ड नंबर पर जो मैंने फॉर्मूला लिखाया था square root of a square minus x square, formula लगाओ, थोड़ा सिंप्लीफाई करो, जो भी आंसर है बन जाएगा, एक ही स्टेप का ये, ठीक है। इसमें आप कभी सिली मिस्टेक नहीं कर पाएंगे। ना तो क्वेश्चन नंबर 2, इसमें बच्चे कई बार थोड़ा सा डिफिकल्टी फेस करते हैं, सर ये 4 को क्या हम कॉमन लें या यहीं पे रहने दें। मैं यहाँ सजेस्ट करूँगा जो नंबर परफेक्ट होता है ना, एक्स स्क्वायर के साथ अगर कोई नंबर परफेक्ट आ गया उसको कॉमन लेने की ज़रूरत नहीं है, आराम से हो जाएगा यहीं पर इसको। बस integration के बाद जो डेरिवेटिव करना होता है ना डिवाइड में, बस वो नहीं आपको बोलना। देखो भाई आपको करके बताऊंगा। इसमें फोर एक्स स्क्वायर है, इसको लिखो आप टू एक्स का होल स्क्वायर। फॉर्मूला तो हमारा बन गया, वही जो फर्स्ट क्वेश्चन में आपको अप्लाई करना है वही फॉर्मूला यहाँ पे बनाओ, ठीक है। अब देखो इसको मैं अप्लाई करके बताता हूँ, पहले मैं आपको फॉर्मूला भी लिख के बताता हूँ कि कंप्लीट इसका फॉर्मूला क्या है। मेरे बच्चे Integration of a square minus x square, ये वाला इसमें फॉर्मूला बन चुका है, ठीक है। तो क्या बताया था मैंने, याद भी करवाया था कैसे याद करने हैं। एक्स बाई टू लिखना है, फिर ये पूरा ये टर्म आ जाएगी, यहाँ पे माइनस या प्लस का खास ख्याल रखना है, इसमें ये प्लस आएगा, फिर ए स्क्वायर बाई टू, यहाँ एक्स स्क्वायर वाली टर्म नेगेटिव है, तो ये फॉर्मूला बनता है साइन इनवर्स का। तो मेरे बच्चे ये वाला फॉर्मूला आपने अप्लाई करना है इस क्वेश्चन में। तो देखें यहाँ पर कैसे लिखेंगे आप, एक्स बाई टू लिखेंगे पहले, तो एक्स कौन है हमारा यहाँ टू एक्स है, ये हो गया टू एक्स बाई टू, ये सेम आएगा पूरा रूट वाली टर्म लिख दिया, फिर प्लस आएगा ए स्क्वायर, ए बच्चे हमारा वन है यहाँ पर, अपॉन टू आएगा, फिर साइन इनवर्स, फिर क्या आएगा एक्स बाई टू, तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे टू एक्स बाई टू, ठीक है, एक्स बाई टू लिखना है तो एक्स हमारा टू एक्स है, sorry by a, a is one. यहाँ तक तो ओके, आप फॉर्मूला लगा देते हैं सब हो जाता है, लेकिन बच्चे मेरे इसके होल डिवाइड में ना टू लिखना आप भूल जाएंगे। अब बोलेंगे सर ये टू कहाँ से आया, मेरे बच्चे जो टू एक्स है ना, टू एक्स, इसका डेरिवेटिव डिवाइड में करना है। तभी मैंने बहुत सारे क्वेश्चन में बता रखा है यार, अगर आपको ये भूल जाता है कि टू एक्स डिवाइड में लिखना है इसका डेरिवेटिव, तो यार आप फोर कॉमन ले लो पहले, ठीक है। अगर कॉमन नहीं लेना, यहाँ रखना है तो भाई डिवाइड में डेरिवेटिव करना मत भूलिएगा। बस यही आंसर है। आगे थोड़ा आप सिंप्लीफाई कर सकते हैं, जैसे टू कट रहा है और ये जो टू है इसको आप पहले लिख सकते हैं ऐसे। यहाँ one minus four x square वापस बन गया, यहाँ पर one by two, it is sine inverse two x, that's all. बस इतना सा इसका आंसर है, ठीक है। इसमें कई बार सिली मिस्टेक होती है कि टू एक्स की वजह से, वो मैंने आपको यहाँ पे सिखा दिया। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री। इसमें आप कभी भी कोई गलती नहीं कर सकते, बस आपको इससे पहले वाला मेरा लेक्चर देख लेना है, उसमें मैंने इससे भी टफ एग्जाम्पल आपको समझा रखी है, तो बहुत सिंपल है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ, ये भी सिंपल में आता है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है हमें। क्वेश्चन नंबर फाइव में भी हमें कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। माइनस को कैसे ये एडजस्ट करना है, ये सेवन पॉइंट फोर एक्सरसाइज में मैंने डिटेल में पढ़ा रखा है, क्योंकि उसमें भी इस तरह के क्वांटिटी का उनको कंप्लीटिंग स्क्वायर कैसे बनाते हैं, माइनस का कोई प्रॉब्लम आ रहा है, एवरीथिंग इन एक्सरसाइज सेवन पॉइंट फोर, उसको तो परफेक्ट करके ही आप पहुंचो ना सेवन पॉइंट सेवन में, तो ये वाला तो फिर आराम से हो जाएगा, है ना बच्चे। तो इसमें भी कोई दिक्कत नहीं आती बच्चों को। ये भी सिंपल है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसको भी हमने नहीं करना है, ये खुद आप बच्चे प्रैक्टिस करो। Seventh is also very simple. Eighth, अब एट्थ में बच्चा कई बार सिली मिस्टेक करता है, क्योंकि यहाँ पर कोई कांस्टेंट जो था क्वाड्रेटिक में वो नहीं है, तो बच्चा कहता है सर अरे ये क्या हो गया, कहाँ चला गया, कैसे करें। बहुत सिंपल है, इवन के जो पिछले क्वेश्चन है उनसे ज़्यादा सिंपल है ये क्वेश्चन। देखो यहाँ पे आपको क्या करना है, आइडेंटिटी तो बनानी पड़ेगी, कंप्लीटिंग स्क्वायर तो आपको लगाना पड़ेगा, फॉर्मूले में कन्वर्ट करना पड़ेगा। ये आपका ए स्क्वायर हो गया, एक्स वाली टर्म आपको टू ए बी प्रोवाइड करती है, तो इट इज़ टू ए आपका एक्स है तो बी कितना हो गया आपका थ्री बाई टू, तो यहाँ पर आपको लिखना है थ्री बाई टू का स्क्वायर। ये थ्री बाई टू का स्क्वायर आपने खुद से लिखा तो इसका नेगेटिव भी लिखना पड़ेगा।
बस इतना सा इसमें। अब यहाँ पर क्या है कि कांस्टेंट जो यहाँ पे हुआ करता था वो नहीं है, तो अच्छी बात है ना, नहीं है तो, नहीं तो आपको थ्री बाई टू स्क्वायर के साथ उसको सिंप्लीफाई करना पड़ता है, तो अच्छी बात है वो नहीं है तो खाली थ्री बाई टू का स्क्वायर बना, परफेक्ट ऑलरेडी बन गया ये हमारा, कितनी अच्छी बात है। तो इसमें कोई ऐसे घबराने वाली बात नहीं है, बहुत सिंपल है। फर्स्ट थ्री टर्म आपकी फॉर्मूले में चली गई, completing the square, A plus B का whole square, first three terms का ये हो गया, और नेक्स्ट आपके पास ये आ गया, दैट्स ऑल, वेरी सिंपल। अब लगा दो इसको फॉर्मूला, कौन सा formula, x square minus A square वाला, जिसके सेंटर में माइनस आता है, वो वाला फॉर्मूला बनाया। मैं लिख रहा हूं यहां पर एक्स बाई टू आएगा, एक्स यहां पर हमारे पास ये है x plus three by two, ये एक्स है upon two, x by two, ये रूट वाली टर्म आपकी कंप्लीट आ जाएगी, ठीक है बेटा। फिर यहां पे सेंटर में क्या आएगा, प्लस के माइनस, माइनस आएगा, ध्यान रखना, पहले वाले फॉर्मूले में प्लस है, दूसरे में माइनस है, फिर प्लस है, वो मैंने सिखा रखा है प्रीवियस लेक्चर में, यहाँ माइनस आएगा। फिर A square by two, A बचे हमारा ये है अपॉन टू, फिर क्या आएगा लॉग, जब ये डिवाइड में हुआ करता था उस टाइम पे इसका क्या फॉर्मूला था, लॉग एक्स, ये पूरा आपका x plus three by two x हो गया, प्लस ये पूरी रूट वाली term, that's all. I hope ये, अ, विजिबल नहीं होगा आपको कैमरे के पीछे, कुछ नहीं है, रूट वाली टर्म ही लिखी है यहाँ पर मैंने, लॉग एक्स प्लस ये पूरी रूट वाली टर्म, दैट्स ऑल। बस इसको सिंप्लीफाई करना है, सिंप्लीफिकेशन बहुत सिंपल है। देखो ये वाली टर्म का सिंप्लीफिकेशन कैसे जाएगा, इसका एलसीएम आ गया आपका टू एक्स प्लस थ्री करके, ठीक है, एलसीएम आ गया टू, उधर टू एक्स प्लस थ्री, नीचे टू था, एक और टू और फोर हो गया। रूट में क्या करना है, इसको पूरा आप वापस एक्सपैंड ना करें, ये चीज़ कहाँ से आई थी, अरे भाई इसी को बना रखा है ये, तो इसका कैलकुलेशन डायरेक्ट ये लिखो, बार बार उसको दिखाने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट ही लिखना होता है। पहली टर्म ऐसे सिंप्लीफाई होगी, फिर माइनस थ्री बाई टू का स्क्वायर नाइन बाई फोर, एक टू पहले से है तो nine by four, four two eight बन गया ये। फिर लॉग है, यहाँ पर x plus three by two है, यहाँ पर हो जाएगा आपका two x plus three by two plus, फिर रूट के अंदर क्या लिखना है, मैंने बोला यार ये जो रूट के अंदर लिख रखा है ये पूरा यही है, तो वापस इसी को लिखो मेरे बच्चे, बस यही क्वेश्चन को छोड़ देना, यही आंसर है, दैट्स ऑल। तो ये क्वेश्चन में थोड़ी दिक्कत आती बच्चों को, हो गया, ये ज़्यादा सिंपल है, ठीक है। एट्थ नाइन्थ, ये तो बहुत ज़्यादा सिंपल है, इसमें कोई टेंशन नहीं, सिंपली आपको इसको ऐसे लिख लेना है। अब यहाँ पर x बाई थ्री का डेरिवेटिव करना होगा जो कि वन बाई थ्री आएगा, ठीक है, एक्स बाई थ्री का डेरिवेटिव जो कि वन बाई थ्री आएगा, वो करना मत भूलिएगा आप। लेकिन अगर आप भूल जाते हैं तो मैं इसको आपको सिंपल फॉर्म में भी करके दिखा देता हूँ। आप इसमें ऐसे कर दो नाइन plus x square, ठीक है। नाइन मैंने एलसीएम ले लिया, उसके जो नाइन डिवाइड में इसको रूट के बाहर ले जाओ तो ये हो जाएगा वन बाई थ्री, और यहाँ पर आपका बड़ा मस्त क्वेश्चन बन गया थ्री का स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर। अब तो कोई दिक्कत नहीं आएगी ना, इसको आप भूल जाओ अगर ऐसा नहीं करना है, रहने दो, एलसीएम लेके सिंपल बना लो। थ्री पहले से बाहर हो गया, जो डेरिवेटिव करना था वो पहले से आ गया, यहाँ डेरिवेटिव की अब ज़रूरत नहीं है, एक्स स्क्वायर है, एक्स का डेरिवेटिव वन ही होता है, कुछ नहीं लिखना, बस इसको आप फॉर्मूला लगा दो, फर्स्ट वाला फॉर्मूला लगेगा जो मैंने करवाया आपको, ठीक है। तो ये थोड़ा सा मैंने आपको एडजस्ट करना सिखा दिया कि कैसे करना है, ठीक। चलिए अब ये टेंथ इलेवेंथ ये इतने ज़्यादा सिंपल हैं <laughs> कि इनको अभी करो ही मत आप प्रैक्टिस, डायरेक्ट अगर एग्जाम में आते हैं तभी करो, क्योंकि यहाँ पर बनेगा आपका a square plus x square, बस आपको फॉर्मूला ही याद रखना है, वो फॉर्मूला अप्लाई करना है, इसको कंप्लीटिंग द स्क्वायर लगा के इस जैसा बना लेना है। तो प्रीवियस जो लेक्चर मेरा हुआ है उसको ज़रूर देख लेना, ये क्वेश्चन तो ऐसे आप चुटकी बजा के आराम से कर लोगे, ठीक है। चलिए अब देखो ये है ट्वेल्थ क्वेश्चन। अब ये जो ट्वेल्थ, थर्टीन और फोर्टीन ये तीन क्वेश्चन है ना, आपको ये सप्लीमेंट्री मटेरियल में मिलेंगे। सेवन पॉइंट सेवन के तीन क्वेश्चन जो टाइप टू के अंडर आते हैं, टाइप टू के अंडर आ रहा है linear square root of quadratic, ये सप्लीमेंट्री मटेरियल है ना, आंसर के पीछे जो कुछ आपको एक्सरसाइज दे रखी है उसमें मिलेंगे आपको तीन क्वेश्चन, जो मेन एक्सरसाइज है उसमें नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो देखो अब इसको क्या करना है, ये लीनियर और क्वाड्रेटिक के अंडर आ गया, linear square root of quadratic type two के अंडर आ गया। तो मैंने आपको क्या सिखा रखा है, स्क्वायर रूट के अंदर जो क्वाड्रेटिक है इसका जो डेरिवेटिव है वो बाहर होना चाहिए एक्स की जगह पे। जैसे इसका डेरिवेटिव क्या है, एक्स प्लस एक्स स्क्वायर का वन प्लस टू एक्स, तो वो बाहर होना चाहिए जो कि नहीं है। इसको बनाने का प्रोसेस मैंने ऑलरेडी सिखा रखा आपको प्रीवियस लेक्चर में, आप ज़रूर इसको देखें, लेकिन फिर भी मैं आपको ये करके दिखा रहा हूँ कि कैसे इसको बनाना होता है। मेरे बच्चे जो लीनियर है इसको लिखो ए डेरिवेटिव ऑफ क्वाड्रेटिक, ये लिख लिया वन प्लस टू एक्स, ये क्वाड्रेटिक का डेरिवेटिव प्लस बी, यानी आपने एक्स को ही एक तरह से ब्रेक करके लिखा है, बस आपको ए और बी पता नहीं कि क्या है, वही आपको फाइंड करने होते हैं। जैसे आप फाइव को लिखते हो ना थ्री प्लस टू, तो कहीं पर फाइव है तो आपको फाइव नहीं चाहिए, आपको थ्री और टू चाहिए, तो फाइव को ब्रेक कर लेते ना हम, थ्री प्लस टू होता तो फाइव ही है। इसी तरह से इस एक्स को ब्रेक करके लिखा हुआ है। अब आपको यहाँ पे ए और बी बस ढूंढना है, दैट्स ऑल, फिर एक्स की जगह ये लिख देंगे हम। तो वो कैसे ढूंढना है, इक्वेटिंग लाइक टर्म्स, दो तरह की टर्म्स होती हैं यहाँ पर दोनों तरफ, एक एक्स वाली टर्म एक कांस्टेंट टर्म। एक्स वाली टर्म एक ही यहाँ पर एक्स लेफ्ट साइड में, तो उसका कोफिशिएंट यहाँ पर वन हो गया, राइट साइड में जो एक्स वाली टर्म है उसके साथ उसका कोफिशिएंट टू है, साथ में उधर से ए आ रहा है, तो इट इज टू ए, तो आपका ए कितना बन गया वन बाई टू।
फिर कांस्टेंट टर्म लेफ्ट साइड में है ही नहीं तो उसका जीरो हो गया। राइट साइड में कांस्टेंट टर्म एक ए है, दूसरा बी है। ए का वैल्यू हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं, that is one by two, तो बी बच्चे यहाँ से बन गया minus one by two. A भी आ गया, बी भी आ गया। अब आप एक्स की जगह ये लिखो और बाद में ए बी का वैल्यू डाल दो, दैट्स ऑल। दो क्वेश्चन बन जाएंगे छोटे छोटे। देखो इधर एक्स की जगह लिखना है a one plus two x plus b, ये बच्चे पूरा एक्स की जगह आ गया और रूट के अंदर क्या चल रहा है, एक्स प्लस एक्स स्क्वेयर। अभी जो रूट वाली टर्म है ना, एक बार ए और एक बार बी के साथ लिख दो। ये रूट वाली टर्म आ गई ए के साथ एक क्वेश्चन, और एक बार आ गई बी के साथ, ये दूसरा क्वेश्चन बन गया। लो भाई हो गया काम। पहला वाला क्वेश्चन है सब्सटीट्यूशन का और दूसरा वाला कंप्लीटिंग द स्क्वायर जो अभी आपको सिखाया मैंने। ए का वैल्यू आप डाल सकते हो वन बाई टू, इसमें सब्सटीट्यूशन आप थोड़ा सा डायरेक्ट लिख सकते हो क्योंकि इसको टी डालोगे ना तो ये पूरा डी टी बनेगा विद डी एक्स, तो यानी ए का वैल्यू बाहर कर दिया, ये पूरा एक्चुअली रूट टी है डी टी, ठीक है। सब्सटीट्यूशन तो आपको आती है, टी डाला उसको पूरा डेरिवेटिव डी टी में आ गया तो रूट टी डी टी हो गया ये। दूसरे वाले पार्ट में कंप्लीटिंग द स्क्वायर लगा दो, बी कांस्टेंट है ये बाहर हो गया, ये इतना सिंपल है तो डायरेक्ट आप इसको लिख सकते हैं ए स्क्वायर, ठीक है। थोड़ा डायरेक्ट ही लिख रहा हूँ यार, आपको ये आता है इसलिए मैं थोड़ा सा डायरेक्ट यहाँ पे लिखना चाहता हूँ। मेरे बच्चे अगर कंफ्यूजन हो तो मैं आपको बता भी देता हूँ। ये जो एक्स स्क्वायर प्लस एक्स है इसको मैं ऐसे लिख रहा हूँ, a square plus two a b और यहाँ पर बी का स्क्वायर, फिर इसका नेगेटिव भी डाल देना। बस ये चीज़ थोड़ी एडजस्ट करनी है, उसको मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ। कैसा आएगा, ए प्लस बी, जो बी होता है ना वो एक्स के कोफिशिएंट का हाफ होता है, एक्स का कोफिशिएंट है वन, उसका जो हाफ है वन बाई टू, तो वो बी होता है। ये सब सिखा रखा है मैंने प्रीवियस लेक्चर में, प्लीज़ उसको ज़रूर देख लेना। तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर ये बना दिया, यहाँ पर माइनस बी का स्क्वायर, और कोई नंबर तो है नहीं इसमें, ठीक है ना, तो खाली वन बाई टू का स्क्वायर आ गया। तो एक्स प्लस एक्स स्क्वायर को इस तरह से एडजस्ट हो गया ये, दैट्स ऑल। मेरे बच्चे इसके आगे कर लेना, रूट टी का integration आपको आता है और इसको फॉर्मूला बन गया सेकंड वाला, जो तीन फॉर्मूले मैंने लिखवाए थे प्रीवियस लेक्चर में से सेकंड वाला फॉर्मूला बन गया, बस वो इसको अप्लाई करना आपने, ठीक है। तो इसके आगे प्लीज़ आप कर लेना, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन बिल्कुल सिमिलर है, इसमें भी कोई कंफ्यूजन नहीं, बिल्कुल सिमिलर क्वेश्चन है ये, ठीक है। इसमें एक बार मैं देख लूँ, यहाँ थ्री, चलो थ्री अगर सिंपल होगा तब भी चल जाता है, हाँ थ्री है इसमें, कोई एक्स नहीं, ये भी सिंपल है, ठीक है, ये कुछ ज़्यादा ही सिंपल है।
लिख के बता देता हूँ, मुझे डाउट हो रहा है कहीं आप कंफ्यूज ना हो जाओ। देखो x प्लस वन जो लीनियर है इसको लिखना है ए डेरिवेटिव ऑफ क्वाड्रेटिक, भाई टू एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव कितना आएगा फोर एक्स, थ्री का तो वैसे ही जीरो हो गया प्लस बी, यहाँ से ए बी निकाल के देता हूँ आपको, एक्स का कोएफिशिएंट वन है, यहाँ पर एक्स का कोएफिशिएंट है फोर ए, तो बच्चे ए कितना आ गया वन बाई फोर, यहाँ पर कांस्टेंट टर्म वन है, यहाँ पे कांस्टेंट टर्म सिर्फ बी है, तो बी का वैल्यू वन आ गया। तो भाई इस एक्स प्लस वन की जगह आपको बस ये पूरी टर्म लिख लेनी है। लिख के बता दूँ, चलो लिख के बता देते हैं। ये आपके पास आ गया four x into a plus b, ये लिख दिया एक्स प्लस वन की जगह, ये इसके साथ रूट वाली टर्म। आगे भी करके बता दूं <laughs> चलो आगे भी करके बता देता हूँ, यहाँ करते हैं। ए वाला क्वेश्चन एक अलग बन जाएगा फोर एक्स के साथ, ये अलग हो जाएगा, इसके साथ रूट डाल दो, रूट में आपका two x square plus three, ठीक बेटा, प्लस बी, बी के साथ ये अलग हो जाएगा two x square plus three, that's all. ये क्वेश्चन किस में चला गया, ए आपका वन बाई फोर आ रखा है, फोर एक्स इसका डेरिवेटिव है, तो जब आप इसको टी डालोगे तो फोर एक्स डी एक्स पूरा डी टी में चल जाएगा, तो बेसिकली ये रूट टी है, that's all. What is b, sir b तो वन आया, लो भाई इसको कंप्लीटिंग द स्क्वायर लगा लेना, ये जो टर्म आ गई ये बहुत ज़्यादा सिंपल है, सिर्फ टू ही बाहर उठा के करना है, थ्री बाई टू होगा, उसको परफेक्ट लिखना रूट के अंदर आराम से हो जाएगा। सर करवा दो, करवा दूं, चलो ठीक है करवा देता हूँ। इसको कर परफेक्ट बना के लिख देता हूँ, ये टू बाहर आ गया विद रूट, ठीक है, यहाँ से टू बाहर लिया था, एक्स स्क्वायर बचा, यहाँ पे थ्री बाई टू हो गया था, तो थ्री बाई टू को आप कैसे लिखना है, root three by root three root two का होल स्क्वायर। लो भाई और बताओ, आगे तो बस फॉर्मूला ही लगाना है ना भाई, फॉर्मूला लगा लेना इसमें, ठीक है। चलिए इसके बाद इसका लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, ये बिल्कुल सिमिलर है भाई, इसको लेट करना है a derivative of this quadratic plus b, a b निकालना, दो क्वेश्चन बनेंगे, एक सब्सटीट्यूशन में जाएगा, दूसरा आपका फिर कंप्लीटिंग द स्क्वायर करके टाइप वन में चला जाएगा। प्रीवियस लेक्चर अगर आपने अच्छे से देखा है, नोट्स बनाए, तो 7.7 तो वैसे ही हो जाती है, मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया, ठीक है। तो ये देखिए बच्चे आपकी छोटी सी एक्सरसाइज 7.7 प्रैक्टिस कर लेना, कोई क्वेश्चन इसका भी फंस सकता है आपका, और इसके फॉर्मूलों का प्रूफ जरूर कर लेना, उनका प्रूफ भी एग्जाम में पूछा जाता है, राइट। चलिए बच्चे अभी के लिए इतना, बाय बाय, टेक केयर।